Hi friends, welcome back to another video. दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपके लाया हूँ essay on Draupadi Murmu in Hindi. तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखना। ये द्रौपदी मुर्मू के ऊपर निबंध है, आप इसे बायोग्राफी की तरह भी लिख सकते हैं। तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। भूमिका। भारत एक लोकतांत्रिक देश है और यहाँ पर सरकारों का चयन पाँच साल के अंतराल पर होता है। ऐसे में भारत में राष्ट्रपति सबसे सर्वोच्च पद होता है। राष्ट्रपति को भारत का प्रथम नागरिक भी कहा जाता है। भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद का कार्यकाल इस वर्ष 2022 जुलाई में समाप्त हो रहा है। ऐसे में भारत में राष्ट्रपति चुनाव होने वाले हैं। सभी पार्टियों के द्वारा राष्ट्रपति उम्मीदवार की घोषणा की गई है तथा बीजेपी ने अपना राष्ट्रपति उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू को बनाया है, जो झारखंड के पूर्व राज्यपाल भी रह चुके हैं। भारत के इतिहास में द्रौपदी मुर्मू पहली आदिवासी महिला होंगी जो इस पद पर काबिज होंगी। इसके अलावा दूसरे राष्ट्रपति भी महिला होगी। उनसे पहले प्रतिभा सिंह पाटिल देश की राष्ट्रपति रह चुकी हैं। द्रौपदी मुर्मू का प्रारंभिक जीवन। मुर्मू का जन्म 20 जून उन्नीस सौ अट्ठावन को उड़ीसा के मयूरभंज के छोटे से गांव बैदापोसी में हुआ था। उनके पिता बिरंची नारायण टुडू और उनके दादा ग्राम पंचायत के तहत ग्राम प्रधान के रूप में काम किया करते थे। द्रौपदी मुर्मू की शिक्षा। उनकी स्कूली शिक्षा K B H S Uparbeda school Mayurbhanj से हुई और बाद में उन्होंने बी ए रमा देवी महिला विश्वविद्यालय भुवनेश्वर से पूरी की। स्नातक की पढ़ाई पूरी करने के बाद उन्होंने बिजली विभाग में जूनियर असिस्टेंट के तौर पर काम करना शुरू किया। इसके बाद Draupadi Murmu Shri Aurobindo integral education and research Rairangpur में सहायक शिक्षक थी। उपसंहार। द्रौपदी मुर्मू पहली आदिवासी महिला हैं जो देश की महामहिम बनने जा रही हैं। हालांकि अभी राष्ट्रपति का चुनाव नहीं हुआ है, लेकिन इनका राष्ट्रपति बनना बिल्कुल माना जा रहा है। इनके जीवन से हम सीख सकते हैं कि अगर व्यक्ति गरीब है तो उसे अपने जीवन में कभी भी हार नहीं माननी चाहिए। वह अपने सामर्थ्य और योग्यता के द्वारा देश के सर्वोच्च पद पर आसीन हो सकता है। द्रौपदी मुर्मू हमारे लिए प्रेरणा के स्रोत हैं। इनसे हमें जीवन में प्रेरणा लेनी चाहिए।
और हम किस प्रकार विषम परिस्थितियों में लगन और मेहनत के द्वारा अपने जीवन में सफलता पा सकते हैं, उसका मंत्र हमें इनका जीवन परिचय पढ़ने के बाद ही मिलेगा। तो इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको इसका फुल बायोग्राफी पढ़ना है तो आप हमारे साइट पे भी जा सकते हैं, जो है W W dot synctech learn dot com. तो इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है छोटा सा वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें। अगर कोई सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट करके हमें बता सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Good bye.